सबी दर्शकों को मेरा नमस्कार जैसा कि आप सब जानते हैं कि कारक प्रकरन पर ये व्याख्यान श्रिंकलाच प्रसारित की जा रही है और इसी संदर्व में अन्य कारकों के विशे में बताने के बाद शष्टी वक्ती के विशे में मैं आपके साथ चर्चा कर रही हूँ और शष्टी वक्ति के संबंद में बहुत से ऐसे महत्पूर्ण विशय हैं जिनके विशय में विभिन विद्वानों ने विभिन आचारियों ने अपने विन विन मत प्रस्तुत किये हैं उन में से सर्व प्रमुक जो मत है एक तो अश्टाध्याही का ही है उनके सूत्र हैं और इनी के व्याख्या के रूप में आचारे भरत्री अरी ने अपने वाक्य बदिये के साधन समुद्देश में इनके विशे में विश्ट्र चर्चा की है क्योंकि शष्टी वक्ति के संबंध में ये कहा जाता है कि शष्टी विभक्ति कारक के अंतरगत नहीं आती है शष्टी को विभक्ति के रूप में ही देखा जाता है तो इसका क्या कारण है और क्यों इसको कारक के रूप में नहीं देखा जाता और कौन से आचारे कौन से वय इसको कारक प्रकरण के अंतरगत भी मानते हैं इस समस्त विशे पर शर्चा वहती अनिवारे हैं तो शष्टी वक्ती को शष्टी वक्ती मानने का सबसे बड़ा जो कारण है वो ये माना जाता है कि शेशे शष्टी शुत्र जैसा कि हमने उसमें व्याक्या भी की थी कि में प्रियुक्त किये जाते हैं उनसे अतिरिक्त जो बच जाता है तो इनकी अतिरिक्त जो क्रिया के साथ संबद्ध हो ऐसा कोई बचता नहीं शेश नहीं रहता है तो इनसे जो शेश है तो इनसे शेश संबंद ही है विभिन प्रकार का संबंद जो परस पर पदों में होता है देखे, कारक और विभक्ती में अंतर यहां पर यह है, कि यदि हम कहते हैं कि कारक में विभक्ती हो रही है, तो कारक का अर्थ होते हैं क्रियाम करोती ही थी, तो क्रिया सिद्धी में जो सहायक होता है, क्रिया को निश्पन करता है, वो कारक कहलाता है, तो यदि हम कर्म करन इत प्रिठक होने के रूप में करें, तो जो क्रिए उस वाक्य में वर्णित की जा रही है, उसकी सहायता करने के कारण, उसकी निश्पत्ती में सहायक होने के कारण, उनको हम कारक कहते हैं. क्रिधाद उसे नूल प्रत्य करने पर कारक शब्द बनता है कर्त्रे अर्थ में तो यहाँ पर यदि हम बात करें शश्टिव भक्ति की तो इसको कारक के रूप में ना मानने का प्रियोजन यही है कि क्योंकि यह क्रिया के साथ साक्षात रूप से संबद नहीं होता है अपित पुरुष का क्या आरत है स्वस्वामी भाव आदी संबंद पदों में जो इस प्रकार के संबंद होते हैं जैसे राग्या पुरुष तो यहाँ पर राजन और पुरुष इन दोनों में स्वस्वामी भाव संबंद है राजा स्वामी है और पुरुष सेवक के रूप में है तो ये वाक्य में प्रियुक्त क्या हो रहा है पुरुशह तो पुरुशह जो है वो क्रिया के साथ उसका संबंद हो रहा है ना कि राजन का राजन का पुरुश के साथ संबंद हो रहा है तो इसी को हम शेश कहते हैं कि कारक आदि से जो शेश हमारे पास प्राप्त होता है वो उसको शेश बोलते हैं और उसमें शष्टी का प्रयोग किया जाता है तो एक तो ये मत है कि कारक में इसलिए इसको कारक नहीं कहा जाता क्योंकि क्रिया से इनका साक्षात संबंद नहीं होता है शष्टी वक्ती वाले पद का दूसरा जो है यदि हम कहते हैं कि शश्टी भक्ती और कहा होती है शेश का सम अर्थ दूसरा क्या है तो दूसरा अर्थ शेश का यही बताया गया कि जो कर्म करण संप्रदान आदि के द्वारा यदि हम अपने बात को ना कहना चाहें और हम उसका संबंद मात्र बताना चाहते तो देखें यहां पर थोड़ा सा यदि हम इसको ध्यान पूरवक देखें तो जब हम यह कहते हैं कि ओधनम पच्यती या राजानम पश्यती तो यहां पर यहां पर यहां पर कहें मातरम स्मरती यदि हम इसको कह लेते हैं मातरम स्मरती तो यहां पर स्मरण क्रिया के निश्पत्ती का जो है स्मरण क्रिया में जो अभिष्टतम कारक होता है वो क्या है वो है माता स्मरण क्रिया किसके लिए की जा दिया तो अभिष्टतम होने के कारण यहां मातरी जो हैं यह करम है और करम कारक हो गया क्योंकि यह क्रिया की सिद्धी में साक्षात रूप से अभिष्टतम के रूप में सहायक है इसलिए यह कारक है लेकिन वक्टा जो वाक्य भोलता है जो अपनी भाशा का प्रेयोग करता है तो वो आवश्यक नहीं है कि वो इन नियोमों से बंद कर इसी प्रकारते वाक्य को बोलना है वो स्वेच्छा की अनुसार सार्थक होना चाहिए और जो अर्थ वो बताना चाहता है वो अर्थ प्राप्त होना चाहिए तो वो अर्थ प्राप्त करने के लिए वो विवक्षा के अधीन है कि वो उसे किस रूप में अपनी बात को स्पष्ट करता है तो जब करता जो है वो करमादी की विवक्षा ना करना चाहे केवल मात्र उसको संबंद मात्र दिखाना चाहता है तो वहाँ पर शष्टी भक्ति का प्रयोग किया जाता है वो भी शेश कहलाता है तो करमादी की विवक्षा ना करके उसे केवल मात्र संबंद रूप में दिख कहला दो